नमस्कार साथ ही वो आसा करते हैं आप सब बहुत अच्छे हैंगे दोस्तो जितने भी कंडिडेट सी आए सब ट्रेट्समेंट का फॉम्प को फिल किये हैं दोस्तो आप उसे इंतिजार है कि उसकी पीस्टी एंड डोकुमेंटेशन और दोस्तो जो उसको पीटी एंड भी होने वाला है तो दोस्तो इस वीडिए में आप सब को बताएंगे कि इसकी physical के लिए admit 카ard कब तक आएगा और दोस्तो इसकी PST and documentation दोस्तो कब से start होने वाला है और दोस्तो आप सो को बता देना चाहता हूं दोस्तो जितने भी candidate ने CISF treatment का form को fill किये हैं अगर दोस्तो आपने photo पर date mention नहीं किये हैं तो दोस्तो आपका form reject हो जाएगा जैसा कि दोस्तो आपको पता ही होगा CISF head constable ministerial or SI में दोस्तो काफी candidate का form reject हुआ है जैसा कि आपको पता ही होगा अगर दोस्तो आपने गलती किये हैं तो दोस्तो आपका 100% दोस्तो आपका form reject हो जाएगा चलिए दोस्तो बीना time list कि हम आपको बता देते हैं कि दोस्तो CISF treatment का physical कब से start होगा और इसका admit card कब देगाएगा तो दोस्तो अभी फिलहाल CISF head constable ministerial SI का दोस्तो PST documentation चलने वाला है और दोस्तो same center पर आपका भी physical होगा तो दोस्तो SEM और SI के लिए दोस्तो इसकी PST फरवरी तक इसकी चलने वाली है फरवरी के बाद ही दोस्तो आपका physical होगा तो दोस्तो आपका जब भी PST and documentation और दोस्तो PT start होगी तो मार्च के महिने में ही दोस्तो आपकी होनी है तो दोस्तो आप इंदास रहें आपका एडिमिकार दोस्तो फरवरी के लास्ट विक तक जारी कर दिया जाएगा और फाइनली दोस्तो मार्च में आपका physical भी start हो जाएगा क्योंकि दोस्तो CSF की भरती है तो CSF के center में ही आपकी physical होगी आप जहां भी देख सकते हैं जहां पर दोस्तो हैड कॉनस्टेबल मिनेशल और एस आई का पीटी एंड डोकुमेंटेशन चलने वाली है तैम में दोस्तो दो फीजिकल नहीं हो सकती इसलिए सबसे पहले सकफार हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म करेंग हो और दोस्तो टेलीघाएगा दिस्क्रिप्जिप्स लॉक्स में दोस्तो टेलीघ्राम का लिंक हम डाल देंगे वहां से जैरू कर लिएगा फिर से मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत